नमस्कार, nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर।
शिवसेना सांसद संजय राउत ने सोमवार को कहा कि तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव में सभी को साथ लेकर चलने और आगे बढ़ने की क्षमता है। राउत ने यह टिप्पणी तब की है जब एक दिन पहले राव ने भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ समान विचारधारा वाले दलों को राष्ट्रीय स्तर पर एकजुट करने की कवायद के तौर पर maharashtra के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष शरद पवार से मुलाकात की। nagpur में पत्रकारों से बातचीत में राउत ने यह दावा भी किया कि उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में भाजपा को हार का सामना करना पड़ेगा। मुंबई में रविवार को ठाकरे से मुलाकात के बाद राव ने कहा कि वह और maharashtra के मुख्यमंत्री इस बात पर राजी हुए हैं कि बदलाव वक्त की आवश्यकता है। तेलंगाना के मुख्यमंत्री की तारीफ करते हुए राउत ने कहा कि चंद्रशेखर राव बहुत मेहनती नेता है। उन्होंने अपने राजनीतिक जीवन में कई संघर्षों का सामना किया है। उनमें सभी को एक साथ लेकर चलने की क्षमता है। उन्होंने बताया कि तेलंगाना राष्ट्र समिति के अध्यक्ष राव और शिवसेना अध्यक्ष ठाकरे ने विकास और देश की राजनीतिक स्थिति पर चर्चा की। मनपा के आम चुनावों को लेकर जहां प्रमुख दल भाजपा की ओर से बैठकों का दौर शुरू किया गया, वहीं अब कांग्रेस भी सक्रिय हो गई है। इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि प्रत्येक प्रभाग में संभावित प्रत्याशियों को खंगालने के लिए अब उम्मीदवारी आवेदन पत्रों का वितरण शुरू किया जा रहा है। शहर अध्यक्ष विकास ठाकरे के निर्देशों के अनुसार इच्छुक कार्यकर्ता मंगलवार शाम साढ़े पाँच बजे से साढ़े सात बजे तक शहर के कांग्रेस कमेटी के कार्यालय देवड़िया कांग्रेस भवन से आवेदन पत्र प्राप्त कर सकेंगे। उपाध्यक्ष दिनेश बाना बाकोड़े ने कहा कि 28 फरवरी तक ही आवेदन पत्रों का वितरण किया जाएगा, जिसके बाद प्राप्त आवेदनों पर पार्टी की ओर से निर्णय लिया जाएगा। काफी हंगामे के बीच वर्ष 2022-23 के लिए अड़तीस करोड़ सत्तर लाख इक्यासी हजार दो सौ सोलह रुपये का जिला परिषद उपकर कोष का बजट पारित हुआ। nagpur जिला परिषद की अध्यक्षा रश्मि बर्वे ने सोमवार को बजट पारित होने की घोषणा की। जिला परिषद की वित्तीय समिति की अध्यक्षा भारती पाटिल ने जिला परिषद सभागार में हुई बैठक में बजट पेश किया। बजट पारित होने के तुरंत बाद ही बैठक स्थगित कर दी गई। दो मुख्य बिंदुओं पर चर्चा के दौरान विपक्षी सदस्यों ने हंगामा किया। कुछ सदस्यों ने दावा किया कि दूध देने वाली गायों के वितरण में पक्षपात शामिल है, क्योंकि गायों को पशुपालन मंत्री सुनील केदार के कुछ करीबी व्यक्तियों को दिया गया है। दरअसल दो हफ्ते पहले केदार ने संबंधित परियोजना का उद्घाटन किया था। भाजपा सदस्यों ने यहां तक दावा किया कि बार मालिकों को भी इस योजना का लाभ मिल रहा है। एक और मुद्दे पर भी विरोधी पक्षों के उम्मीदवारों ने हंगामा खड़ा किया। वह मुद्दा था कृषि क्षेत्र के लिए धन का आवंटन। यहां तक कि वित्त समिति के कुछ सदस्यों ने नाराजगी जताई क्योंकि उनके वक्तव्य पर कोई ध्यान नहीं दिया गया।
जिले में अब कोरोना की लहर अंतिम सांस लेने के दौर में है। अब एक्टिव केसेस की संख्या 1113 रह गई है। सोमवार को संतावन नए पॉजिटिव मिले हैं, जबकि एक सौ निन्यानवे कोरोना मरीजों को अस्पताल से छुट्टी मिली है। एक दिन में 5218 सैंपलों की जांच हुई है। एक दिन में मिले संतावन नए पॉजिटिव मरीजों में nagpur शहर के 34 पॉजिटिव का समावेश है, जबकि nagpur ग्रामीण के 17 तथा जिले से बाहर के 6 पॉजिटिव इसमें शामिल है। भले ही शहर में कोरोना के नए मरीज मिल रहे हैं, किंतु मरीजों की रिकवरी की रफ्तार भी जिले में संतोषजनक है। पिछले 24 घंटे में nagpur जिले में 199 मरीजों को अस्पताल से छुट्टी मिली है, जिनमें nagpur शहर के 127 मरीज और nagpur ग्रामीण के 72 मरीजों का समावेश है। जिले में मौजूद 1113 एक्टिव केसेस में nagpur शहर के 734 केसेस व nagpur ग्रामीण के तीन सौ चौरानवे केसेस का समावेश है, जबकि nagpur जिले के बाहर के 6 एक्टिव केसेस शहर में है। आज़ादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर nagpur महानगर पालिका के वार्ड 19 भोईपुरा में महर्षि नाथूबाबा चौक का नामकरण महापौर दयाशंकर तिवारी के हाथों किया गया। कार्यक्रम में नगर सेवक एडवोकेट संजय बालपांडे, नगर सेविका विद्या कनेरे, नगर सेविका सरला नायक, पूर्व नगर सेवक मुन्नालाल गौर, भोई समाज पंच कमेटी के अध्यक्ष नंदकिशोर गौर, सामाजिक कार्यकर्ता लोकमन गंगोत्री, राजेश कश्यप, किशोर कस्तार, अशोक गौर, हेमेंद्र गौर, अशोक नायक, डॉक्टर विजय गौर, दिलीप गौर, तुलसीदास गौर, रोहित गौर, मधु गौर, सीताराम गौर, एडवोकेट राजेश नायक, एडवोकेट डहानू वलथरे आदि उपस्थित थे। इस अवसर पर भाषण देते हुए महापौर दयाशंकर तिवारी ने कहा कि बजेरिया क्षेत्र सहित पूरे शहर में विभिन्न विकास परियोजनाओं को लागू करने का अवसर पाकर उन्हें बेहद खुशी हो रही है। बजेरिया जैसे क्षेत्रों में यातायात की भीड़ को देखते हुए विभिन्न मार्ग बनाए गए हैं। इस सड़क का निर्माण करते समय प्रभावित परिवारों को बचाने की भी कोशिश की गई है। गीतांजलि चौक से गांधी सागर झील तक की सड़क होने के कारण सड़क के भूमि पूजन कार्यक्रम में जिन परिवारों के घर तोड़े जाने थे, उन्हें नए घर की चाबियां दी गई है। भारतीय रेलवे द्वारा 20 लाख से अधिक यात्री यात्रा करते हैं, जिनमें पर्यटक, नियमित और सामयिक यात्रियों का समावेश है। लंबी दूरी की यात्रा की योजना बनाने वालों को ट्रेन में आरक्षित बर्थ की आवश्यकता अधिक होती है। इस प्रणाली को पीआरएस यात्री आरक्षण प्रणाली कहा जाता है, जहां यात्रा टिकट शारीरिक रूप से आरक्षित होते हैं। टिकट बुकिंग के अलावा वर्तमान आरक्षण और पूछताछ काउंटर जैसे अन्य काउंटर भी उपलब्ध होते हैं। पीआरएस प्रणाली रेलवे सूचना प्रणाली केंद्र द्वारा विकसित सॉफ्टवेयर के माध्यम से संचालित होती है, जो यात्रियों को उपलब्धता के अनुसार बर्थ आवंटित करती है। आज के डिजिटल युग में आईआरसीटीसी की वेबसाइट के माध्यम से भी टिकटों की ऑनलाइन बुकिंग आसानी से की जा सकती है। भारतीय रेलवे में पीआरएस की स्थापना वर्ष 1986 में हुई और अब इस प्रणाली ने 36 वर्ष पूरे किए हैं। यह कंप्यूटरीकृत बर्थ आवंटन के माध्यम से राष्ट्रव्यापी रेलवे टिकट की सेवा के लिए भारत के चार प्रमुख मेट्रो शहरों मुंबई, चेन्नई, कोलकाता और दिल्ली में स्थापित किया गया और अब देश के कई शहरों में यह प्रणाली उपलब्ध है।
भारत सरकार उपभोक्ता मामले से मान्यता प्राप्त अखिल भारतीय ग्राहक कल्याण परिषद भारत की बैठक nagpur में संपन्न हुई। बैठक में विभिन्न विषय पर चर्चा हुई और राष्ट्रीय पदाधिकारी व प्रदेश पदाधिकारी की उपस्थिति में सूरज सिंह ठाकुर की नियुक्ति परिषद के vidarbha के संपर्क प्रमुख पद पर की गई। सभी की सहमति से चर्चा परामर्श कर विभिन्न मुद्दों पर मार्गदर्शन किया गया। परिषद में भारत के 38 सेवानिवृत्त न्यायाधीश कार्यकारिणी समिति में सम्मिलित है। बैठक में विशेष रूप से राष्ट्रीय महासचिव देवेंद्र तिवारी, सूरज प्रकाश, सेवानिवृत्त न्यायाधीश तथा maharashtra की महिला अध्यक्षा सुषमा अमृतकर, maharashtra राज्य के vidarbha संभाग के अध्यक्ष महेश गवलानी, सचिव नरेश जुमानी, प्रवीण जुमानी, अरुणा राठौड़ व सभी जिलाध्यक्ष महिला अध्यक्ष उपस्थित थे। रेलवे सुरक्षा बल द्वारा सीसीटीवी की मदद से पहले चोर की पहचान की गई और फिर लगातार निगरानी रखते हुए साढ़े तीन घंटों के भीतर उसे nagpur स्टेशन पर ही पकड़ लिया गया। आरोपी का नाम मुकेश कुमार सिंह है। वह सलेम जिला लातेहार, झारखंड का निवासी है। प्राप्त जानकारी के अनुसार ललितपुर यूपी निवासी निखिल करण सिंह राजपूत रात को करीब दो बजे समता एक्सप्रेस से nagpur स्टेशन पहुंचे। उनके बैग में मंगलसूत्र, अंगूठियां, चांदी की पायल, कपड़े और मोबाइल समेत कुल मिलाकर एक लाख तिरपन हजार दो सौ पचास रुपये का सामान था। उन्हें बूटीबोरी जाना था। कोई सीधा साधन न होने से उन्होंने सुबह तक वेटिंग रूम में रुकने का निर्णय लिया। वे जनरल वेटिंग हॉल में रुके और कुछ ही देर में उन्हें नींद आ गई। करीब आधे घंटे बाद नींद खुली तो उनका बैग गायब था। घटना की जानकारी रेलवे पुलिस को दी गई, जिसके पश्चात आरपीएफ दस्ते ने कार्रवाई करते हुए चोर को गिरफ्तार कर लिया। राष्ट्रसंत तुकड़ोजी महाराज nagpur विश्वविद्यालय ने ग्रीष्मकालीन परीक्षाएं ऑफलाइन पद्धति से लेने की तैयारी की है। इस संबंध में पहले ही विद्वत परिषद की बैठक में निर्णय लिया जा चुका है, लेकिन उस वक्त की परिस्थितियों के अनुसार ऑनलाइन परीक्षा का भी प्रावधान किया गया है। विश्वविद्यालय प्रशासन परीक्षा के नियोजन में जुट गया है। कोरोना की वजह से पिछले दो वर्ष से विश्वविद्यालय की परीक्षाएं ऑनलाइन ही हो रही है। इससे पहले उच्च व तकनीकी शिक्षा मंत्री उदय सामंत ने भी संकेत दिए कि छात्रों को ऑफलाइन परीक्षा देने की मानसिकता बनाना होगा। विश्वविद्यालय की परीक्षाओं में एक से डेढ़ माह का समय शेष है। इससे विश्वविद्यालय के परीक्षा विभाग को तैयारी के लिए पर्याप्त समय मिलेगा। फिलहाल कॉलेज स्तर पर पहले सत्र की परीक्षाएं ली जा रही है। व्यावसायिक पाठ्यक्रम के प्रथम सत्र की परीक्षा प्रवेश की अंतिम तिथि से नब्बे दिन बाद ली जाएगी। पहले सेमेस्टर की परीक्षाएं मार्च की शुरुआत में होने की उम्मीद है। इसके बाद ग्रीष्मकालीन परीक्षाएं शुरू होंगी। इस वर्ष विश्वविद्यालय ने परीक्षाओं के लिए फिफ्टी फिफ्टी फार्मूला लागू किया है। तदनुसार विश्वविद्यालय कॉलेज स्तर पर विषम सत्र व पूरक परीक्षा और समसत्र के लिए परीक्षा आयोजित करेगा।
छत्रपति शिवाजी महाराज जयंती के उपलक्ष्य में महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय में एक भारत श्रेष्ठ भारत योजना के अंतर्गत आयोजित कार्यक्रम की अध्यक्षता करते हुए कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने कहा कि छत्रपति शिवाजी महाराज दूरदर्शी भारत का भविष्य देखने वाले लोक कल्याणकारी राजा और विश्व के राजनीतिक इतिहास में सुव्यवस्था के निदर्शक थे। शिवाजी महाराज की जयंती पर डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी अकादमिक भवन के कस्तूरबा सभागार में 19 फरवरी को सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें शिवाजी महाराज के जीवन कार्य और पराक्रम की गाथाओं को प्रस्तुत किया गया। कार्यक्रम में श्रीमती कुसुम शुक्ल, विश्वविद्यालय के प्रतिकुलपति द्वय प्रोफेसर हनुमान प्रसाद शुक्ल एवं डॉक्टर चंद्रकांत रागिट, जनसंचार विभाग के अध्यक्ष प्रोफेसर कृपाशंकर चौबे मंचासीन थे। अपने उद्बोधन में कुलपति प्रोफेसर शुक्ल ने शिवाजी महाराज के पराक्रम की चर्चा करते हुए कहा कि शिवाजी महाराज सही मायने में एक भारत श्रेष्ठ भारत को चरितार्थ करने वाले ऐसे राजा थे जिन्होंने देश की मूल संस्कृति को बचाने का काम किया। केवल मराठा राज्य की स्थापना तक ही उनकी सीमित दृष्टि नहीं थी।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।